तो hello guys, welcome back to my YouTube channel. मेरा नाम है अनीश सिन्हा और आप देख रहे हैं हैशटैग Window. तो गाइस आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, तरह तरह के सवाल आते रहते हैं, उनमें से एक सवाल जो हर किसी का होता है कि मेरे लाइफ में करियर गैप आ चुका है। मतलब जब आप जॉब कर रहे थे, जॉब को छोड़ा, फिर कुछ दिनों तक आपने किसी भी वजह से वो गैप आया और फिर से आप अपनी जॉब लाइफ में वापस आना चाहते हैं। तो क्या होता है, बीच में एक करियर का मतलब ब्रेक हो जाता है, दो तीन सालों का, छः महीने का, हर किसी के लाइफ में ये फेज़ आता है मैक्सिमम लोगों का। वो किसी भी वजह से हो सकता है, वो चाहे तो आपके आपका मेडिकल हेल्थ के वजह से हो सकता है, या फिर आपका आ, समझ लीजिए कि फैमिली प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर आपको जॉब छूट गई वो हो सकता है, दोबारा जॉब नहीं लगी, जिस फील्ड में आप स्विच करना चाह रहे हैं उस फील्ड में आपको जॉब नहीं मिल रहा है। तो कई लोग ऐसे हैं जो कि किसी और फील्ड में थे, सेल्स में थे, और अब वो अब चाह रहे हैं कि मूव करना Digital Marketing की तरफ। और उन, उनका ये सवाल होता है कि आ, जब हमने सेल्स का जॉब छोड़ा उसके बाद लगभग दो तीन साल का गैप हो गया, या फिर हमने हमारी शादी हो गई, दो तीन सालों का गैप हो गया, तो अब हम क्या करें, क्या हम आगे अपना जो करियर है वो परस्यू कर सकते हैं? देखिए, बिल्कुल कर सकते हैं। जॉब अगर आपने जॉब इंटरव्यू में सामने वाले को मतलब बिल्कुल कन्विंस कर दिया कि हाँ जो रीज़न था वो बहुत ही ज़्यादा वैलिड था, इसलिए करियर गैप आया। सामने वाले को कन्विंस करना क्यों ज़रूरी है? देखिए, जब आप अपने जॉब लाइफ में आते हैं तो उसमें आ, जो इंटरव्यूअर होता है ना, वो ये देखना चाहता है क्या अगर मैं इसे हायर करता हूँ तो क्या फिर से ये इतना ब्रेक ले लेगा, और क्या ये ब्रेक मेरे कंपनी को अफेक्ट करने वाला है, इसके इसके ब्रेक से जो ये अपने जॉब में ब्रेक लेगा तो उससे मुझे क्या मतलब नुकसान हो सकता है। अगर नुकसान होगा तो जो एम्प्लॉयर होगा, जो कंपनी होगा, वो बिल्कुल इस चीज़ से मना कर देगा आपको हायर करने से। तो हमेशा इस बात का ध्यान रखना है, जो भी आप इंटरव्यू में आप जो आप जवाब दे रहे हैं उसका आप मतलब आपके इंटरव्यू पर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। और एक बात और है कि जो आप अगर करियर गैप हो भी गया है, मान के चल रहे हैं आपका करियर गैप लगभग दो साल या तीन साल का हो गया है, छः महीने का भी हो गया, उसकी भरपाई आप कैसे करते हैं, क्या वैलिड रीज़न देते हैं? ज़रूरी नहीं है आपको बिल्कुल ही सच सच ऐसे बता देना कि आ, कुछ ऐसी प्रॉब्लम हो गई थी और बस फिर कहानी आपने एक सुनाया जो कि कहीं से जेन्युइन नहीं लग रही है, तो वैसा नहीं करना है। कुछ ऐसा बताना है जो कि सामने वाले को सुन के लगे कि हाँ ये बंदा जॉब मेरी कंपनी में करने लायक है। जैसा कि आपने स्टडी ब्रेक ले लिया था, मतलब आपने तीन साल जॉब करने के बाद आपने सोचा कि चलिए दो साल का मुझे एमबीए करना था इसलिए मैंने स्टडी ब्रेक लिया और फिर मैं पढ़ाई करने के लिए इस कॉलेज में गया, या फिर मैंने कोई कोर्स करना था या कोई मुझे इंस्टीट्यूट में ज्वाइन करना था तब इसलिए मैंने लिया। अगर आप ये बोलेंगे कि मुझे ट्रैवल के लिए, मुझे घूमने का बड़ा शौक था तो इसलिए पंद्रह दिनों के लिए मैं वहाँ चला गया, लौट के आया तो कंपनी ने मुझे निकाल दिया, तो भाई इतना सच भी नहीं बोलना है। अगर इतना सच बोलेंगे तो आप लोग कंपनी हायर नहीं करेगी। तो आपको इतना ही बोलना है जिससे कि कंपनी कन्विंस हो जाए कि हाँ ये बंदा नीडी है और जॉब जेन्युइन रीजन से इसकी छुट्टी थी और ये बिल्कुल मतलब जॉब को लेके काफ़ी ज़्यादा सीरियस है। ठीक है, इस तरह की जो हाँ मतलब कि अगर आप जवाब देंगे तो कहीं ना कहीं सामने वाला कन्विंस होता है और बोलता है कि हाँ ठीक है, चलिए आगे फर्दर हम आपको जॉब देते हैं। देखिए, मेरी लाइफ में भी लगभग तीन महीने के आसपास का मेरा ये हुआ था, गैप हुआ था, वो जस्ट because कि मैंने सेल्स से अपना Digital Marketing के करियर में मूव ऑन हो रहा था। तो बट इन तीन महीनों में मैंने कई सारे सर्टिफिकेशंस ले लिए थे गूगल के, कई जगह कोर्सेज के बारे में पता करके ज्वाइन भी कर लिया था, वहाँ से भी सर्टिफिकेशन ले लिया था। मतलब मैंने अपना पूरा प्रॉपर बेस बना लिया था कि इन तीन महीने को कैसे मुझे कवर अप करना है। तो वो कवर अप करना ज़रूरी है आपका। जब भी आप गैप ले रहे हैं उस गैप के बीच में उसका यूटिलाइज ज़रूर कीजिए, अगर नहीं करेंगे तो थोड़ी सी परेशानी हो सकती है इंटरव्यू के टाइम पे। तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि कुछ चाहे तो आप मेडिकल ग्राउंड पर बोल सकते हैं, बट लेकिन मेडिकल ग्राउंड पर भी अगर आप बोलते हैं तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि वो मेडिकल कंटिन्यूअस प्रोसेस ना रहे कि हम बीच बीच में ब्रेक में लेता रहूँगा और ये और वो, अगर वो हुआ तो वो आपको हायर नहीं करेंगे। तो प्रॉब्लम की सॉल्विंग हो चुकी है, आप फर्दर अपना जॉब लाइफ में वापस आना चाहते हैं और आगे अपना करियर परस्यू करना चाहते हैं, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। बाकी आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलेंगे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार।